नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको एक आयुर्वेदिक प्लांट के बारे में, एक आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बताऊंगा जो आयुर्वेद में अत्यधिक मात्रा में प्रयोग की जाती है।
हाँ हाँ वचा वचा तेरे को तो उसी का ये है रे chitrak.
दोस्तों, इस औषधि को जो आपके चित्र में देखी जा रही है उसको हम chitrak कहते हैं। Chitrak एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका बॉटनिकल नेम प्लम्बेगो जेलानिका है, जिसकी फैमिली बम्बेजिनेसी है। दोस्तों, चरक संहिता और सुश्रुत संहिता जैसे आयुर्वेद ग्रंथों में chitrak का भरपूर वर्णन किया गया है।
कौन सा?
आचार्य चरक ने इसको दीपनिया और सोग्न, सोलनी, सोल परसमान, लेखनिया, वेदनिया जैसे गणों में इसकी गणना की है। दोस्तों, आचार्य सुश्रुत ने इसको आरगवदादि, वरुणादि, मुस्कादि, मुस्तादि, आमलकादि आदि गणों में इसका वर्णन किया है। दोस्तों, ये इस जो chitrak होता है इसका रस हमको कटु दिखता है और ये वीर्य से उष्ण वीर्य का होता है। दोस्तों, इसके उपयोग क्या-क्या होते हैं? ये कॉमनली हम दीपन पाचन के लिए औषधि के रूप में इसको लेते हैं। ये आहार रस धात्वाग्नि को प्रदीप्त करके धातुओं को बल प्रदान करता है। दोस्तों, इसका यूज हम अतिसार और प्रवाहिका, डायरिया जैसी कंडीशन में भी करते हैं। दोस्तों, कोलाइटिस जैसी कंडीशन में इसको छाछ मीन्स तक्र के साथ यूज़ करते हैं। पाइल्स, अर्श जैसी, बवासीर जैसी कंडीशन में भी इसको यूज़ किया जाता है। इसका एब्डोमिनल उदर शूल्स में मात्रा में अत्यधिक मात्रा में इसको यूज़ किया जाता है। प्लीहा और लीवर से स्प्लीन से रिलेटेड डिसऑर्डर में इसका यूज़ किया जाता है। स्किन डिसऑर्डर में भी इसको यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसका यूज़ किया जाने वाला पार्ट इसका रूट होता है, इसका मूल होता है, जिसको हम दवाई के रूप में अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं। दोस्तों, इसको वात रोग में तेल के साथ और गोमूत्र के साथ स्किन डिसऑर्डर में यूज़ किया जाता है और हम इसको छाछ के साथ अर्श रोगों में, पाइल्स रोगों में यूज करते हैं। दोस्तों दोस्तों chitrak का जो प्लांट होता है भारत में सर्वत्र पाया जाता है। विशेष तो बिहार, पंजाब, बंगाल, उत्तर प्रदेश या दक्षिण भारत के रीजन में आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, इसके कुछ फॉर्मुलेशन होते हैं जिनमें chitrakadi वटी, चित्रकादि गुटिका, चित्रकादि चूर्ण या chitrak घृत, दशमूलारिष्ट कॉमन है।